हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल DIGITECHGYAN में। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं जिनका nmms का और pstse exam हुआ था, तो उन सभी को वेट है अपने रिज़ल्ट की। तो यहाँ पे आपको बता दें कि आपका जो रिज़ल्ट है वो अभी टाइम लगेगा। काफ़ी सारे आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं कि जो आपका रिज़ल्ट है nmms का या pstse का रिज़ल्ट कब आएगा। तो यहाँ पे आपको बता दें कि जो nmms का रिज़ल्ट और pstse का जो रिज़ल्ट होता है उसमें कुछ समय लग जाता है, कुछ टाइम लगता है रिज़ल्ट को आने में। तो जो भी आपका रिज़ल्ट है तो nmms का जो रिज़ल्ट है वो पहले डिक्लेयर हो जाता है और उसके बाद जो pstse का जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर हो जाता है। तो उम्मीद है कि जुलाई के लास्ट वीक तक आपका जो nmms का रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर हो जाएगा और मे बी नेक्स्ट मंथ आपका जो pstse का जो रिज़ल्ट है वो भी डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो pstse में टॉप जो 500 जो स्टूडेंट्स होंगे उनको स्कॉलरशिप मिलेगी। इसी तरह जो nmms के स्टूडेंट्स हैं, जो टॉप स्टूडेंट्स होंगे या कैटेगरी वाइज जो स्टूडेंट्स होंगे, डिस्ट्रिक्ट वाइज जो स्टूडेंट्स होंगे, उन सभी स्टूडेंट्स को जो स्कॉलरशिप है वो nmms की जो है वो मिलेगी। तो अभी आपका जो सेशन है वो शुरू हुआ है, तो जैसे 2024-25 आपका जो सेशन है वो चलेगा। तो इसमें जो भी जो nmms का जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है 2023-24 सेशन में, तो उनका जो रिज़ल्ट जब आ जाएगा तो उनको 2024-25 सेशन में ही आपको जो स्कॉलरशिप है वो मिल जाएगी। जैसे ही आपका रिज़ल्ट जारी होगा उसके बाद आपको जो स्कॉलरशिप है वो आपको आ, स्कूल की तरफ से आपके डायरेक्ट अकाउंट में जो है वो ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो फ़िलहाल जब तक रिज़ल्ट नहीं आता आपको भी इंतज़ार है, आप भी एक्साइटेड हैं कि कब रिज़ल्ट आएगा और आप भी आ, देखेंगे कि आप अपना जो नाम है उसमें आता है या नहीं आता है, क्योंकि ये जो टेस्ट होता है उसमें जो टॉप स्टूडेंट्स होते हैं या जो मेरिट में जो स्टूडेंट्स आते हैं उनको ही स्कॉलरशिप जो है वो दी जाती है। तो ये जो टेस्ट है ये पूरे पंजाब लेवल को होता होता है, तो इसलिए जो कंपटीशन है वो ज़्यादा होता है। बाकी जो मेरिट लिस्ट बनती है, जो हाईएस्ट मार्क्स होंगे उसके अकॉर्डिंग ही जो मेरिट लिस्ट है वो बनाई जाएगी। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक एग्जांपल के ज़रिए बताऊंगा कि pstse का रिजल्ट और nmms का रिजल्ट कैसे आता है, किस तरह से स्टूडेंट को स्कॉलरशिप मिलती है, डिस्ट्रिक्ट वाइज लिस्ट कैसे होती है, वो सारा प्रोसेस मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, जिससे कि आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि pstse का रिजल्ट या nmms का रिजल्ट किस तरह से आता है और किस तरह से जो स्टूडेंट है वो सिलेक्ट हो जाते हैं। इसकी जो स्कॉलरशिप की अमाउंट है वो भी आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में सारी जानकारी जो है वो प्रोवाइड कर दूंगा। तो इसलिए अगर चैनल में आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे नेक्स्ट और भी कोई अपडेट्स आएंगी वो आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए अभी आपको फ़िलहाल वेट करनी पड़ेगी रिजल्ट के बारे में। जैसे ही कोई अपडेट आएगी मैं आपके नए चैनल के माध्यम से या फिर टेलीग्राम पर ज़रूर आपको अपडेट कर दूंगा, आपको जो रिजल्ट है उसका लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करूँगा, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।